हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS from basics में। और आज हम लेके आए हैं daily current अफेयर एक अगस्त 2022 के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। साथ ही हम बात करेंगे इनके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में। गाइस, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आपको daily current अफेयर के साथ साथ वीकली current affairs भी अवेलेबल होता रहेगा। और हमने एक वीडियो भी अभी कल जो यूपी लेखपाल का पेपर हुआ है उसके लिए भी एक वीडियो डाली है, तो आप वहाँ से भी अपनी आंसर की मिला सकते हैं कि उसमें जितने भी क्वेश्चंस दिए हुए हैं सभी के बारे में बात कही गई है। तो चलिए शुरू करते हैं फिर हमारी आज की वीडियो। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, पहला, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया जाता है उनतीस जुलाई को। तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन बी उनतीस जुलाई। अब उनतीस जुलाई को क्यों मनाते हैं? 2010 में एक सम्मेलन हुआ था, रूस में हुआ था एक सम्मेलन, रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में। तो रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में जो सम्मेलन हुआ था उसी के सेंट पीटर्सबर्ग घोषणा पत्र आया था 2010 में, जिसमें बात कही गई थी टाइगर दिवस मनाने के लिए, क्योंकि टाइगरों की संख्या लगातार क्या हो रही है, कम हो रही है। इसीलिए भारत में एक प्रोजेक्ट शुरू किया गया है, कौन सा? Project tiger. तो प्रोजेक्ट टाइगर की अगर बात आती है, प्रोजेक्ट टाइगर हमारा कब शुरू किया गया? तो वो 1973 में शुरू किया गया। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो हमारा बावनवा टाइगर रिजर्व जो है, बावनवा टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो वो है वो हमारा रामगढ़ विषधारी। तो रामगढ़ विषधारी जो है वो कहाँ पर है? वो है राजस्थान में। और अगर हम बात करें हमारा तिरपनवा टाइगर रिजर्व कौन सा है, तो भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व कौन सा है? गुरु घासीदास। तो गुरु घासीदास भी आपको याद रखना है। और ये कहाँ पर है? ये छत्तीसगढ़ राज्य में। इसके अलावा अगर हम बात करें भारत में सर्वाधिक टाइगर किस राज्य में है, तो सर्वाधिक है हमारे मध्य प्रदेश में। यहाँ पर लगभग 526 टाइगर हैं। और अभी एक पुरस्कार मिला था टी मल्टीप्लाई टू अवार्ड, तो ये कौन से टाइगर रिजर्व को मिला है? तो ये मिला है सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को। तो सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व का नाम भी याद रखना है, उसे टी मल्टीप्लाई टू अवार्ड मिला है। तो ये सभी क्वेश्चन आपको इस क्वेश्चन से रिलेटेड सारे पॉइंट्स याद रखने हैं। तो बात करते हैं नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में विंस्टन चर्चिल लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया, किसे सम्मानित किया गया है? तो वोलोडिमिर जेलेंस्की। अब जेलेंस्की को क्यों सम्मानित किया, सम्मानित किया गया? जो चर्चिल थे ये ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। अब यूनाइटेड किंगडम में 1944 की बात है तो 1944 में सेकंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था और सेकंड वर्ल्ड वॉर में देश की कंडीशन इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई थी, तो उस समय भी जो विंस्टन चर्चिल थे उन्होंने अपने देश का साथ नहीं छोड़ा। अब साथ नहीं छोड़ा तो इसी वजह से जो संकट में अपने देश का साथ ना छोड़े, तो इसीलिए विंस्टन चर्चिल के नाम पर ये लीडरशिप अवार्ड दिया जाता है। और ये भी हाल ही में किसे दिया गया? जेलेंस्की को, क्योंकि रूस और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है जिसमें जेलेंस्की लगातार डटे हुए हैं, इसीलिए जेलेंस्की को ये पुरस्कार दिया गया है, कौन सा? Winston Churchill leadership award.
तो ये आपको ध्यान रखना है। और रूस के लिए ही भारतीयों को निकालने के लिए एक मिशन चलाया गया था, यूक्रेन के से जितने भी हम भारतीय थे वहाँ से निकालने के लिए, तो ऑपरेशन गंगा भारतीयों को निकालने के लिए यूक्रेन में चलाया गया ऑपरेशन था। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री नाश्ता योजना शुरू की है? तो ये योजना तमिलनाडु सरकार ने शुरू करी है और इसके अंतर्गत क्लास एक से लेकर पाँचवीं क्लास तक के बच्चों को नाश्ता दिया जाएगा। और इसी शुरुआत, जैसे मिड डे मील था तो मिड डे मील में खाना मिलता था, लेकिन अब यहाँ पर नाश्ता भी मिलेगा, तो कहाँ मिलेगा? तमिलनाडु में। तो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री स्टालिन ने इस योजना की शुरुआत की है। नेक्स्ट है अगला, उनतीस जुलाई 2022 को कहाँ पर भारत के अंतर्राष्ट्रीय बुलियन एक्सचेंज को लॉन्च किया गया? तो ये गांधीनगर गुजरात में लॉन्च किया गया। अब गांधीनगर गुजरात में बात आती है बुलियन, तो बुलियन एक्सचेंज क्या है? तो बुलियन एक्सचेंज का मतलब यह है कि सोने चांदी या जो महंगी धातु हैं उनके लेन देन के लिए, उनके फिजिकल लेन देन के लिए, यानी भौतिक उनके स्वरूप में लेन देन के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुलियन एक्सचेंज को लॉन्च किया गया है गुजरात के गांधीनगर में। अब गुजरात की अगर बात आती है तो गुजरात की एक स्कीम चल रही है हमारी सीमा दर्शन योजना, तो ये योजना गुजरात की है। इसके अलावा स्टील स्लैग से जो सड़क का निर्माण हुआ है वो भी सूरत में हुआ है और सूरत में ही भारत का पहला बुलेट ट्रेन स्टेशन भी बन रहा है। इसके अलावा जो गांधीनगर है वहाँ पर गिफ्ट सिटी में हमारा नेशनल डेवलपमेंट एनडीबी जो था, नेशनल डेवलपमेंट बैंक की इकाई भी खुल रही है जो एशियन बैंक था। तो ये गुजरात से संबंधित आपको ये सभी पॉइंट्स याद रखने हैं। नेक्स्ट अगला, कौन सा राज्य सरकार जनजातीय क्षेत्रों में हर घर ऊर्जा उत्सव आयोजित कर ग्रामीण लोगों के जीवन में प्रकाश लाने के लिए प्रतिबद्ध है? तो कौन सा राज्य है हमारा? महाराष्ट्र। और महाराष्ट्र के वर्तमान में सीएम कौन है? एकनाथ शिंदे। और एकनाथ शिंदे ने ही इसकी शुरुआत करी है। कहाँ से करी है? महाराष्ट्र के ठाणे से करी है। और ठाणे में भी एक जगह है शाहपुर, वहाँ से इसकी शुरुआत की गई है। अब ये हर घर ऊर्जा मतलब बिजली पहुंचाई जाएगी और कौन से इलाकों में? जनजातीय इलाकों में। अब भारत की एक योजना है सौभाग्य योजना। सौभाग्य योजना हर घर बिजली योजना। और सौभाग्य योजना कब शुरू हुई थी? 25 सितंबर 2017 को शुरू हुई थी और इसमें पहले नंबर पर राजस्थान राज्य आता है। नेक्स्ट है अगला, हाल ही में कौन सा राज्य सेमीकंडक्टर नीति शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो सेमीकंडक्टर के बारे में अगर बात आती है गुजरात। गुजरात पहला राज्य बना है जिसने इस नीति को शुरू किया है और इस नीति को ये चलाएगा 2022 से लेकर 2027 तक। तो पाँच साल के लिए इस नीति को चलाएगा जिसके अंतर्गत निवेश बढ़ेगा और निवेश के साथ साथ रोजगार भी बढ़ेंगे। कहाँ पर? गुजरात में। तो गुजरात पहला राज्य बन गया जिसने सेमीकंडक्टर नीति शुरू की है।
नेक्स्ट है अगला, जुलाई 2022 में किस राज्य में बोनालू महोत्सव मनाया गया? तो बोनालू महोत्सव हमारा ये मनाया गया तेलंगाना राज्य में। इसके अलावा तेलंगाना में और भी अगर इम्पोर्टेंट हम बात करें तो एक है मेदराम जात्रा त्यौहार, तो मेदराम जात्रा त्यौहार भी कहाँ का है? तेलंगाना का ही है। इसके अलावा हमारा बथुकम्बा, तो बथुकम्बा भी हमारा तेलंगाना का है। अब बोनालू महोत्सव, तो इसमें देवी काली की पूजा होती है और उन्हें एक धन्यवाद अर्पित किया जाता है और सावन के महीने में ये मनाया जाता है बोनालू, कहाँ पर? तेलंगाना में। और गोवा में अगर बात करी जाए तो सिग्मो फेस्टिवल गोवा का है, झारखंड का सरहुल फेस्टिवल है, केरल का त्रिशूरपुरम है। तो ये कई सारे फेस्टिवल हैं जो मनाए जाते हैं, तो करंट में ये हमें ध्यान रखने होंगे कौन कौन से हैं इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट अगला, 27 जुलाई 2022 को भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा डिजिटल भुगतान सूचकांक मार्च 2022 में कितना रहा? अब आरबीआई ने डिजिटल भुगतान सूचकांक जारी किया है, मतलब कि हमारे यहाँ इंडिया में जो डिजिटल पेमेंट है वो बढ़ा है या घटा है। तो इंडिया में ये पेमेंट जो डिजिटल पेमेंट है वो बढ़ा है। और किस बेस ईयर को मानते हुए, बेस ईयर जो हमारा लिया है 2018 को आधार वर्ष मानते हुए 2022 में एक सूचकांक जारी हुआ कि भारत में डिजिटल पेमेंट बढ़ा है या घटा, तो भारत में डिजिटल पेमेंट बढ़ा है। और कितना है अगर देखा जाए तो यह है तीन सौ उनचास पॉइंट थ्री जीरो। तो ये इसकी रेटिंग है जो आपको ध्यान रखनी है और ये आरबीआई के द्वारा दी गई है। नेक्स्ट, हाल ही में इंग्लैंड के लीसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम भारत के किस क्रिकेटर के नाम पर रखा गया? तो ये सुनील गावस्कर के नाम पर रखा गया। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो गया। और सुनील गावस्कर जिन्होंने अगर देखा जाए दस हज़ार रन बनाए थे और ये पहले खिलाड़ी थे, तो वो कौन थे? सुनील गावस्कर। और उन्हीं के नाम पर लीसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम बदल दिया गया। और ये कहाँ पर है ग्राउंड? इंग्लैंड में है। तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन, 15 अगस्त 2022 को किस भारतीय युद्धपोत द्वारा ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में तिरंगा फहराया जाएगा? तो ये आईएनएस तरकश द्वारा। और कहाँ फहराया जाएगा? ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में। अब ब्राजील की बात आती है तो अगर देखा जाए तो ब्राजील में जो घास के मैदान मिलते हैं वो मिलते हैं आपके कौन से? वो मिलते हैं कैंपास। और ब्राजील में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी होती है और कॉफ़ी के बागानों को बोलते हैं फजेंडा, ये भी आपको याद रखना है। कॉफ़ी के बागानों को यहाँ बोला जाता है फजेंडा। और यहाँ जो ट्रेन चलती है उसको कॉफ़ी रेल बोलते हैं और यहाँ का सैंटोस बंदरगाह को कॉफ़ी बंदरगाह भी कहा जाता है, तो ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा यहाँ पर एक रियो में 1992 में सम्मेलन हुआ था, पृथ्वी सम्मेलन, जिसको एजेंडा 21 भी नाम दिया गया है, तो ये यहीं पर हुआ था, ब्राज़ील में ही हुआ था। तो ये बात भी आपको याद रखनी है। तो ये थे हमारे आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, साथ ही उनके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। तो हमारे लास्ट वीडियो का सवाल देखते हैं, हाल ही में किस देश में वर्ष 2024 के बाद अंतरिक्ष अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र छोड़ने का फैसला किया है? तो किसने किया है? रूस ने किया है। और हमारा आज का सवाल है 28 जुलाई 2022 को किस राज्य में हरेली पर्व मनाया गया? तो इसका आंसर आपको हमारे कमेंट बॉक्स में देना है। साथ ही आज की PDF File आपको हमारे telegram ग्रुप, Whatsapp Group और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ भी दिया हुआ है, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you guys, thanks for watching.